नमस्कार दोस्तों, अपनी क्लास में मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने अपने इंट्रोडक्शन वाले video में आपको बोला था कि PT की जो क्लास है वो हम लोग छः चैप्टर्स में डिवाइड करेंगे और उसमें पहला जो चैप्टर है वो राष्ट्रीय आय और उत्पाद का होगा। तो आज हम इस चैप्टर की शुरुआत करेंगे दोस्तों। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग क्लास नोट्स बनाने पर ध्यान देंगे, यानी कि जो भी काम होगा वो क्लास में होगा और हम ऑफलाइन क्लास की तरह ही ऑनलाइन क्लासेस को करेंगे। तो दोस्तों वही मेथड मैं फॉलो करूँगा, ये मान के चलूँगा कि आप लोग मेरे सामने हैं और आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। आराम से आप पढ़ाई करें, कोई परेशानी की बात नहीं होगी। आराम से धीरे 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 आप आगे बढ़ें। जैसा कि मैंने आपको कहा कि मैं पचपन से साठ घंटों में इस क्लास को पूरा करूंगा। हो सकता है शुरुआत में उतनी लेंथ के video हम लोग नहीं बनाएं, और जैसा भी है हम लोग sixty hours, fifty, fifty five to sixty hours में आपकी PT की क्लास को पूरा करेंगे। और जो भी अपडेशंस हैं, जितने भी हर चैप्टर वाइज जितने भी अपडेशंस हैं, उन सबको मैं इनकॉर्पोरेट करता हुआ चलूँगा। जैसे मान लीजिए इस चैप्टर की हम शुरुआत कर रहे हैं आज, तो मैंने आपको पहले भी कहा था, यानी कि मैंने कल के video में आपको बोला था कि सात जनवरी को एनएसओ के द्वारा प्रथम अग्रिम अनुमान दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए जारी किए गए। तो वो अग्रिम अनुमान अपने आप आपकी क्लास में आएंगे टॉपिक वाइज, जहाँ जहाँ उनको स्कोप मिलेगा उनके आने का, और उनको अलग से भी हम लोग डिस्कस कर सकते हैं, वो बाद में इस चैप्टर के बाद में कर लेंगे। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनको अलग से डिस्कस करना पड़ता है, तो वो कर लिया जाएगा। और इस तरह से टॉपिक वाइज हम अपडेट भी करते हुए चलेंगे, क्लास में लिखेंगे और लिखाऊंगा मैं, फिर एक्सप्लेन करूंगा। इस तरह से दोस्तों ये चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे। और अभी UPSC मेंस का एग्जामिनेशन भी हुआ, उसका पेपर डिस्कशन भी मुझे करना है, और मैं कल और आज में ही करने वाला था पेपर डिस्कशन, लेकिन दोस्तों ये नया बैच जो शुरू हुआ है तो इसकी वजह से थोड़ा सा मेरा ध्यान जो है वो आपकी क्लासेस की तरफ था। तो आज या कल मैं UPSC मेंस का पेपर जीएस थ्री का भी डिस्कस करूंगा, और वो भी बहुत इंटरेस्टिंग आपको लगेगा दोस्तों। उसमें भी एक सवाल आया था कि पोटेंशियल GDP से आप क्या समझते हैं और कौन से कारक है जो भारत को पोटेंशियल GDP को प्राप्त करने में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं या बाधा पैदा कर रहे हैं।
तो दोस्तों ये टॉपिक एक तरह से मेंस से भी रिलेट हो जाता है अगर हम इन, इनके सवाल को हम देखें, UPSC के प्रश्न को हम देखें तो। इसी तरह से फ्यूचर में प्रश्न कर सकते हैं कि आप ग्रोथ रेट को कैसे बढ़ा सकते हैं भारत में, हाई ग्रोथ रेट की तरफ भारत कैसे जा सकता है, ऐसे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों इसको ठीक से आप पढ़िए और वर्टिकल अप्रोच रखिए हमेशा पढ़ाई के लिए, और मैं इस पर स्ट्रेस करता हूँ हमेशा। वर्टिकल अप्रोच का मतलब ये होता है कि जब आप लोग PT पढ़ रहे हो तो ये देखो कि मेंस से ये कहाँ रिलेट हो सकता है, और जब आप मेंस पढ़ रहे हो तो PT से इसका रिलेशन कहाँ बन सकता है। ये हमेशा ध्यान रखिए कि कभी भी आप अलग अलग ढंग से तैयारी नहीं कर सकते कि आप PT पढ़ रहे हो तो PT PT में आपका दिमाग है और मेंस पढ़ रहे हो तो मेंस से मेंस में आपका दिमाग है। आप हमेशा, ठीक हम कोर्स को अलग अलग करते हैं, जैसे मैं भी अपनी क्लासेस में करता हूँ, PT अलग पढ़ाता हूँ, मेंस अलग पढ़ाता हूँ, उसकी वजह क्या है कि टॉपिक्स अलग अलग हैं, लेकिन फिर भी कई सारी जगह मर्जिंग होते हैं, तो वहाँ हमें वर्टिकल अप्रोच को फॉलो करना पड़ेगा। और आप ध्यान से पूरे लेक्चर को सुने, और कई चीज़ें मैं बहुत साधारण एग्जाम्पल भी देता हूँ अपनी क्लास में, और ऐसा आपको लगेगा कि ये तो बहुत ही साधारण एग्जाम्पल है, इसकी क्या ज़रूरत है, ऐसा फील होगा। लेकिन उसी एग्जाम्पल पे धीरे धीरे मैं हाई प्लेन पे कब चला जाऊंगा ये आपको पता नहीं लगेगा अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो। और वहाँ आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे जहाँ पर मैं इस आ, कोई भी चीज़ को ऊपर की तरफ उठाऊंगा। तो आपको किसी भी चीज़ को टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है, कभी ये नहीं सोचना है कि ये तो मेरे को आता है और इसकी क्या ज़रूरत है। इस तरह का जो स्वयंभू टाइप का जो अप्रोच है ये कई बार घातक होता है दोस्तों। और हमेशा सामने वाले के हिसाब से अगर आप मुझे एज ए टीचर ले रहे हैं तो मेरे प्रति एडजस्ट होने की कोशिश करिए, क्योंकि मैं अपनी नेचुरल स्वभाव में जितना सही काम कर पाऊँगा, अच्छा काम कर पाऊँगा, उतना मैं मैं अगर अपने आप को चेंज करूँगा तो उसमें फिर मेरी जो स्वाभाविक चीज़ें हैं वो बाहर आने से रुक जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरे हिसाब से अपने आप को ट्यून करोगे और मेरी बातों पर ध्यान दोगे और अपनी पढ़ाई को अच्छा करोगे। तो दोस्तों इस चैप्टर का हम आगाज़ करते हैं और इसकी शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो आइए सबसे पहले हम दोस्तों प्रस्तावना लगाते हैं। आप अपनी नोटबुक खोल लें और हम नोट्स बनाएंगे जैसा कि मैंने आपको बोला, और वीडियो क्लासेस में भी हमें वही पैटर्न फॉलो करना, ज़ोर ज़ोर से और फटाफट फटाफट बोल के।
क्लास को ख़त्म नहीं करना है और ये कोई एंटरटेनमेंट का एरिया नहीं है दोस्तों, ठीक है। वीडियो बन रहा है, इसका मतलब नहीं कि उसमें एंटरटेनमेंट की स्टफिंग कर दी जाए, इसका मैं घोर विरोधी हूँ और मैं डिसिप्लिन पसंद करता हूँ दोस्तों। आप मेरे सामने नहीं हो, दिखाई नहीं दे रहे हो, लेकिन फिर भी मैं आपकी प्रेजेंस को फील करता हूँ और हमें एक अनुशासन मेंटेन रखना है। आप भी जब क्लास करो तो बिल्कुल अनुशासन के साथ करो। अपना जो भी रूम जहाँ पर भी आप स्टडी करते हो, थोड़ी देर के लिए अपने आप को वहाँ से मतलब दुनिया से अलग कर लो और सिर्फ पढ़ाई में अपने आप को कंसंट्रेट करो। एक फिक्स टाइम बना लो आप अपना, जिस टाइम पर आप पढ़ो मतलब, और उसी टाइम पे फिर आप इस क्लास को करो, अपना वीडियो ओपन करो और फिर उसको देखो। हम डे टू डे रोज शूट कर रहे हैं दोस्तों, पहले की कोई शूटिंग आपको नहीं मिलेगी, डे टू डे मिलेगी। तो कभी कभार क्या होता है, परिस्थितियां होती है, हम लोग चाहकर भी मतलब नहीं कर पाते या विलंब हो जाता है, तो उस चीज़ को आप ध्यान में नहीं लाएंगे, ऐसी मेरी आप लोगों से गुजारिश है। और बाकी तो आप टच में रहेंगे, कोई दिक्कत आती है और कोई क्लैरिटी आपको चाहिए तो फ़ोन करके आप बातचीत कर सकते हैं और आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरा अपना एक पर्सनल अनुभव है, तीन चार साल हमें ऑनलाइन क्लासेस में हो गए हैं। ऐसा नहीं कि ऑनलाइन क्लासेस हमारे यहाँ पहली बार हो रही है, तीन चार साल से हम लोग इसको चला रहे हैं। और मैं आपको बहुत बेहद ईमानदारी के साथ इस बात को कह रहा हूँ कि जो हमारे यहाँ ऑफलाइन क्लासेस होते थे उसमें भले ही कुछ स्टूडेंट बाहर आके कुछ प्रश्न कर लेते थे, बाकी ऑनलाइन क्लासेस में एक दो बच्चों के अपवाद को मैं हटा दूं तो कोई सिंगल प्रश्न मेरे पास नहीं आया है कि सर हमें ये चीज़ नहीं समझ में आई है, इसको फिर से बता दो। कुछ भी इस तरह का मैंने एक दो बच्चे वो हर जगह होते हैं और वो ज़रूरत से ज़्यादा कई बार सोचने लग जाते हैं, तो उनकी क्वेरीज कभी कभार आई है, तो बाकी बहुत अच्छे से इन क्लासेस का परफॉर्मेंस रहा है। तो आप ध्यान से अगर करोगे तो कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। तो आप प्रस्तावना लगाइए और फिर हम इसकी शुरुआत करते हैं। और प्रस्तावना में आप लिखिए, जैसे ये पहला हेडिंग आप लगा लें प्रस्तावना, और प्रस्तावना में लिखिए किसी भी राष्ट्र में, किसी भी राष्ट्र में लोगों को मिलने वाले, किसी भी राष्ट्र में लोगों को मिलने वाले आर्थिक कल्याण, आर्थिक कल्याण तथा तथा उसमें उपलब्ध उसमें उपलब्ध सीमित आर्थिक संसाधनों, सीमित आर्थिक संसाधनों के दोहन के स्तर, दोहन यानी एक्सप्लॉयटेशन, दोहन के स्तर के बारे में अनुमान लगाने के लिए, अनुमान लगाने के लिए राष्ट्रीय आय और उत्पाद, राष्ट्रीय आय और उत्पाद का अध्ययन किया जाता है, का अध्ययन किया जाता है। पूर्ण विराम लगा ले दोस्तों। दो कारण हैं कि हम राष्ट्रीय आय और उत्पाद क्यों पढ़ते हैं। पहले तो आप ये समझ लो कि हम ऐसे लिख रहे हैं, मतलब राष्ट्रीय आय और उत्पाद, ये दो, राष्ट्रीय तो आप छोड़ दीजिए, एक प्रकार का विशेषण है, आय और उत्पाद साथ साथ में आ रहे हैं। बहुत आराम से पढ़िए, कॉमन सेंस के साथ पढ़िए। Economics is the subject of common sense, though it is also said that common sense is very uncommon. अब वो एक अलग बात है, आप कॉमन सेंस रखिए, उतना ही पढ़िए जितना आपके काम का है, समझिए और दूर निकल जाइए, समझिए और दूर निकल जाइए। जैसे हमारे पैर में कांटा कांटा चुभा चुभा हुआ है और हम कांटे को निकालना चाहते हैं तो एक दूसरे कांटे का प्रयोग करते हैं और लास्ट में दोनों कांटे फेंक देते हैं। वही भाव यहाँ पर रखिए, परीक्षा पास करनी है, ओके। तो आय और उत्पाद आज साथ में जुड़े हुए हैं और एक तरह से ये आप हमेशा क्या है कि आश्रित है, मतलब आय आश्रित है उत्पाद के ऊपर। और दोस्तों उत्पाद का मतलब एक प्रकार से प्रोडक्शन है। आप प्रोडक्शन करोगे जब इनकम जनरेट होगी, ये तो आप मानते होंगे ना। अगर मैं काम नहीं करूं, जैसे आपकी क्लास नहीं लूं, ये भी एक प्रकार का प्रोडक्शन है, मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, तो आप मुझे फीस नहीं देंगे, मेरे को इनकम नहीं होगी। प्रोडक्शन करूंगा तो इनकम होगी। ऐसे आप समझो हम किसानों की आय दोगुना करना चाहते हैं, तो आय को दोगुना करने के लिए हमें ये तो करना पड़ेगा ना, प्रोडक्शन। एक अलग बात है कि आप ज़्यादा कीमत देकर भी किसानों की आय बढ़ा सकते हैं, लेकिन कीमत किसके लिए दोगे आप? कीमत किसी चीज़ की होती है ना, वो चीज़ का उत्पादन नहीं हुआ अगर, और आप कीमत बढ़ा बढ़ा कर किसान का भला कैसे कर सकते हो लगातार? क्या देश में उपभोक्ता नहीं है? उपभोक्ता भी तो है, इन्फ्लेशन नहीं आ जाएगा कंट्री में? आपको संतुलन लाना चाहिए या असंतुलित ढंग से चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहिए? जैसे आप कह दो कि हम पटेटो अस्सी रुपए किलो आलू बेचें मार्केट में, किसान को अस्सी रुपए दें, तो दोस्तों आलू खा कौन पाएगा फिर? अस्सी रुपए किलो का आलू खरीदेगा कौन? तो व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जिसमें कंज्यूमर का बेनिफिट भी हो और उत्पादक का बेनिफिट भी हो। हर जगह कीमत से ही आय को बढ़ाने का जो तरीका है ये दोस्तों काम नहीं करेगा। आप इस बात को गहराई से समझें जो मैं कहना चाह रहा हूँ। इसमें कोई वैसी बात मैं नहीं कह रहा हूँ जिसमें आपको भावुक होने की आवश्यकता है। मार्केट प्रेशर भी होता है, कंपटीशन भी होता है। हम नहीं कह सकते कि हम हमेशा मार्केट में ऊंची कीमत वसूल कर पाएंगे। तो हमें वो सुझाव देने चाहिए, उन बातों पर फोकस करना चाहिए जो स्थायी हो, अच्छी हो, चलने वाली हो। तो दोस्तों किसी भी व्यक्ति को अगर अच्छी इनकम प्राप्त करनी है तो उसको प्रोडक्शन पर ध्यान देना पड़ेगा, प्रोडक्शन को बढ़ाना पड़ेगा, तो आपको सही इनकम मिल पाएगी। इसलिए दोस्तों क्या है कि ये आपस में जुड़े हुए हैं, इसलिए ये चैप्टर ऐसा बना हुआ आय और उत्पाद। बाकी चूंकि हम लोग पूरे देश भर की आय को पढ़ रहे हैं इस चैप्टर में, और ये मान के चलो आप कि हम समष्टिगत अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं, पूरी समष्टि मतलब जो भारत है वो पूरी अर्थव्यवस्था को देखेंगे हम। जब हम पूरी इकोनॉमी को पढ़ते हैं तो उसको कहते हैं मैक्रो Economics, समष्टिगत अर्थशास्त्र। जब हम एक बिजनेस फर्म को पढ़ते हैं, किसी एक यूनिट को पढ़ते हैं, यह है माइक्रो Economics. लेकिन हम पूरे देश को ध्यान में रखकर पढ़ाई करते हैं तो वो है मैक्रो Economics. ऐसे ही मैं कई एग्जाम्पल लेते लेते धीरे धीरे आपको पूरी तरह से क्लियर कर दूंगा कि ये माइक्रो और मैक्रो क्या है। पहले उसमें हम नहीं जाएंगे मित्रों, क्योंकि हमारा चैप्टर ये है और मुझे इलाहाबाद जाना है तो मैं फतेहपुर किस लिए उतरूंगा। मेरा टारगेट है कि मुझे इलाहाबाद पहुंचना है, हाँ फतेहपुर को मैं देख लूंगा। तो हमारा टारगेट है कि इस चैप्टर को पढ़ें। और थोड़ा संदर्भ आ गया तो वो संदर्भ को संदर्भ की तरह से ले, नहीं कि उसको मेन विषय बना ले। खैर दोस्तों, तो पूरे देश की उत्पादन को जाने, आय को जाने, ये इस चैप्टर की विषय वस्तु है। दो कारण इसके मैंने आपको बताया कि हम क्यों पढ़ते हैं इसे। एक कारण है लोगों को आर्थिक कल्याण कितना मिल रहा है, यानी कि आर्थिक कल्याण, आर्थिक कल्याण के बारे में अनुमान लगाना है कि इकोनॉमिक वेलफेयर लोगों को कितना मिल रहा है।
इकोनॉमिक वेलफेयर कितना मिल रहा है। हम कई प्रकार के वेलफेयर पढ़ते हैं, जैसे सामाजिक कल्याण पढ़ते हैं, राजनीतिक कल्याण पढ़ते हैं, इससे आर्थिक कल्याण होता है दोस्तों। सामाजिक कल्याण जब हम हमें समाज से सम्मान मिलता है, समाज में हमारी पहचान होती है, तो सामाजिक संस्थाओं में कहीं हम हम जुड़े हुए हैं या समाज के कोई कमेटी है उसके अध्यक्ष हैं, मेंबर हैं, हम गांव में गए तो लोगों ने हमें पहचाना, हमारी मित्र मंडली है, हमारी जाति के लोग हैं, हमारे गांव के लोग हैं, वो हमें रेस्पेक्ट दे रहे हैं, हमें पहचान रहे हैं, अपने जो भी कार्यक्रम है उसमें हमें बुला रहे हैं। ये सामाजिक भागीदारी, इससे हमें खुशी मिलती है, अच्छा लगता है कि उन्होंने मेरे को याद किया, उन्होंने मेरा सम्मान किया। ये है सामाजिक कल्याण। और दोस्तों जब हम राजनीतिक कल्याण को कैसे प्राप्त करते हैं, बहुत ही बेसिक जो लेवल है राजनीतिक कल्याण का, वो आपका वोटिंग राइट, जहां तक मैं समझता हूं इस चीज को, आप और देख लें। जब हमें वोटिंग राइट मिलता है तो हमारे राजनीतिक कल्याण की शुरुआत होती है। और बड़े बड़े लोग जब इलेक्शन आता है तो हमें प्रणाम करते हैं, हमारे आगे पीछे घूमते हैं, हमसे अच्छे से बात करते हैं, नमस्कार करते हैं, वोट की मांग करते हैं, हमारी बात को सुनते हैं, तो हमें बहुत अच्छी अनुभूति होती है। और फिर इसमें और आगे आप बढ़ गए तो प्रधानमंत्री भी बन सकते हैं, वो फिर क्लाइमेक्स है, जैसे कि मोदी सर चाय बेचते बेचते प्रधानमंत्री बन गए, तो राजनीतिक कल्याण के चरम पर चले गए। तो दोस्तों इस तरह से हमें, हम किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए हैं, उसके पद पर हैं, एमएलए बन गए, एमपी बन गए, प्रधानमंत्री बन गए, मंत्री बन गए, ये राजनीतिक कल्याण है। और आर्थिक कल्याण दोस्तों क्या होता है, जब हम उपभोग करते हैं, किसी चीज का उपभोग करते हैं, तो उससे जो हमें संतुष्टि मिलती है। जैसे मान लीजिए आपने एक स्मार्टफोन खरीदा, बहुत अच्छा लगा आपको, संतुष्टि मिली, आपकी एक आवश्यकता पूरी हुई। आपने एक ब्लेजर खरीदा, पैसे दिए, ब्लेजर खरीदा, अच्छा लगा आपको, तो उपभोग जनित जो कल्याण है, उपभोग करने से जो संतुष्टि आपको मिलती है, वो क्या है, आर्थिक कल्याण। तो दोस्तों क्या है कि प्रोडक्शन नहीं होगा एक कंट्री में तो लोग खरीदेंगे क्या, अपनी जरूरतें पूरी कैसे करेंगे? तो आप कह सकते हो कि प्रोडक्शन से आर्थिक कल्याण प्राप्त होता है। और कोई कहे कि आर्थिक कल्याण कितना मिल रहा है लोगों को, तो ये कैसे बताएं? तो जैसे मैं अगर एक लाख रुपए का आईफोन खरीदता हूँ तो मैं किसी आईफोन के एक लाख रुपए क्यों देना, क्योंकि मुझे पहले से ही ये फील हो रहा है कि जो आईफोन मैं लेने वाला हूँ उससे मेरे को उतना इकोनॉमिक वेलफेयर मिलेगा, तभी मैं एक लाख रुपए दे रहा हूँ। जब हम चाय पीने के लिए जाते हैं और चाय वाला हमें कहता है कि दस रुपये की, दस रुपये का एक कप है, तो हम सोचते हैं और कहते हैं कि चलो दे दो। उस समय हमारा माइंड फास्ट कैलकुलेट करता है कि ये चाय मैं पीऊंगा, पहले से ही सोचते हैं हम लोग, pre consumption state of mind. जब आप when you go into the market, when you purchase the things, you feel in advance the utility of goods which you are going to consume. जो वस्तुएं आप उपभोग करने वाले हैं उनके कल्याण को आप पहले से ही फील करते हो। हमेशा इस चीज को आप नोटिस करिएगा। तो दस रुपए की चाय का कल्याण आप पहले ही महसूस करते हो। जब आप मैकडोनल्ड्स पे जाते हो, बर्गर के लिए ऑर्डर करते हो, तो उसके स्वाद से मिलने वाली उपयोगिता को पहले ही महसूस कर लेते हो और तब उसको कहते हो लेके आओ, जो भी आपका ऑर्डर है। तो दोस्तों, हम घूमने जाते हैं कि कोई घूमने जा रहा है बाहर किसी कंट्री में, दुबई जा रहा है सपोज, तो लोगों से वो डिस्कस करता है कि अच्छा दुबई में क्या है, कैसी चीज़ें हैं, वो सब बताते हैं। उससे एक फ्रेम बनता है हमारे दिमाग में और हम मनोमन फील करने लगते हैं, अच्छा मैं ऐसे ऐसी जगह घूमूंगा, मुझे मज़ा आएगा। इस तरह से क्या होता है, एक आइडिया फॉर्म करते हैं और फिर आप पे करते हो और आपको उपयोगिता मिलती है उसके अनुसार। दुबई घूमने जाते हो, आपको मज़ा आता है, ये आर्थिक कल्याण मिल रहा है आपको। रामेश्वर की क्लास को आप ज्वाइन करते हो तो करने से पहले दस जगह से आप पता लगाते हो, पूछते हो कि वो सर की क्लास कैसी है। नहीं पता लगता है तो आप डेमो देखते हो, खुद निर्णय करते हो, आइडिया फॉर्म करते हो कि ये टीचर मेरे को किस तरह से पढ़ाएगा। तो मान लीजिए आप हमारी फीस पे करते हो, अठारह हज़ार रुपये के आसपास फीस है PT और मेंस दोनों की, तो आप उतनी उपयोगिता महसूस पहले से ही कर लेते हो कि ये मिलेगी मेरे को, ये सोच के आप फिर एडमिशन लेते हो। क्लास तो एकदम कैसे मिल जाएगी, क्लास तो one class, second class, third class ऐसे चलेगा ना, तो आपको पहले ही एडमिशन लेना पड़ेगा। तो दोस्तों यही चीज़ें हैं। हम कोई रेफ्रिजरेटर लेके आ रहे हैं तो उसको धीरे धीरे ही तो यूज करेंगे, खरीदना तो हमें पहले पड़ेगा उसे। तो उस रेफ्रिजरेटर की उपयोगिता का आइडिया हम पहले से ही लगाते हैं और फिर उसके बाद हम उसको खरीदते हैं। तो दोस्तों क्या है कि इकोनॉमिक वेलफेयर उपभोग जनित कल्याण होता है और जितना आप पे करते हो उतना आर्थिक कल्याण आपको मिल रहा है, ऐसा Economics मानता है। तो अगर हमारे देश का GDP एक्स अमाउंट है, तो आप कह सकते हो कि लोग एक्स अमाउंट के बराबर आर्थिक कल्याण को प्राप्त कर रहे हैं। तो ये बात आपको समझनी है। Higher production higher economic welfare, lower production lower economic welfare. तो मुद्रा में अभिव्यक्त कर सकते हो कि हमारे देश का GDP 2.9 ट्रिलियन डॉलर है, तो आप कहोगे 2.9 ट्रिलियन डॉलर का आर्थिक कल्याण लोगों को मिल रहा है, क्योंकि लोगों ने पे किया होगा उस प्रोडक्शन के लिए, राइट। इस तरह से दोस्तों आर्थिक कल्याण का स्तर उससे पता लगता है। और दूसरा क्या है कि आर्थिक संसाधनों के दोहन, संसाधनों के दोहन के स्तर का पता लगता है, कितना आप आर्थिक संसाधनों का दोहन कर रहे हो। जैसे हम कह रहे हैं कि हमारा GDP नीचे चला गया है, ग्रोथ रेट माइनस में है, तो इससे हमें क्या पता लग रहा है कि हम जितना पिछले साल राष्ट्र अपने संसाधनों का दोहन किया था उतना नहीं कर पा रहे हैं। तो जब तक आप मापोगे नहीं, मेजरमेंट नहीं करोगे, देखोगे नहीं कि कितना उत्पादन इस बार हुआ, कितना उत्पादन लास्ट ईयर हुआ, तो आपको कैसे पता लगेगा कि हम दोहन किस तरह से कर रहे हैं अपने संसाधनों का। और जो अभी मेंस में पूछा था कि पोटेंशियल GDP से आप क्या समझते हो, ये जो सवाल पूछा गया, तो दोस्तों अर्थशास्त्री क्या करते हैं कि जितने भी हमारे देश में आर्थिक संसाधन होते हैं उनके बारे में अनुमान लगाते हैं। जैसे मान लीजिए ये ये हमारा देश है, राइट, यहाँ पे मैं इंडिया लिख देता हूँ। तो इसमें प्रोडक्शन करने वाले कई सारे संसाधन हैं, भूमि भी है, भवन भी है, मशीनें भी है, मैन पावर भी है, पूंजी भी है, है ना। मतलब जैसे आप कह सकते हो कि भूमि है, भवन है, मशीनें हैं, श्रम है, राइट। तो इस तरह से आदि लगा दीजिए एक एग्जाम्पल के रूप में। जो भी संसाधन आपके देश में दिए हुए हैं, अगर वो पूरी तरह से इस्तेमाल होते हैं, मतलब कोई भी संसाधन खराब खाली नहीं बैठा हुआ है, पूरी तरह से उनका इस्तेमाल होता हो, तो कितना आपके देश में प्रोडक्शन होगा, उसको हम कहते हैं पोटेंशियल, संभाव्य GDP.
एक देश की घरेलू सीमा के भीतर जितने संसाधन हैं, अगर उनका सही इस्तेमाल करें, उनको कुशलतापूर्वक हम इस्तेमाल करें, कोई भी खाली नहीं हो, तब कितना GDP आपके देश में हो सकता है, ये कहलाता है पोटेंशियल GDP. और पोटेंशियल GDP और एक्चुअल GDP में डिफरेंस अगर है तो हम कहेंगे GDP गैप है, राइट। इस तरह से समझें आप इसको। जैसे मान लीजिए Economics में इस तरह के डायग्राम बनते हैं, थोड़ा आपको समझाने के लिए। ये मान लीजिए पोटेंशियल GDP की लाइन है, एक लाइन ड्रॉ कर दी और ये पोटेंशियल GDP को दिखा रही है। अगर हमारा जो GDP है वो एक्चुअल GDP इसके नीचे चल रहा हो, मतलब ये पोटेंशियल GDP है, और आपका एक्चुअल GDP अगर इस तरह से जा रहा हो और आप मान लीजिए इस बिंदु पर हैं, इस टाइम टाइम एक टी लिया मैंने, इस बिंदु पर हैं, तो यहाँ आप देखेंगे कि ये पोटेंशियल GDP है और ये एक्चुअल GDP है, तो एक्चुअल GDP नीचे जा रहा है। इस गैप को कहते हैं GDP गैप। समय के साथ पोटेंशियल GDP का स्तर बढ़ता है और ये एक्चुअल GDP की कंडीशन को दिखा रही है ये लाइन, तो ये पोटेंशियल GDP और ये एक्चुअल GDP, राइट। तो इस तरह से दोस्तों एक राष्ट्र की जो हमेशा कोशिश होती है वो यहाँ पर जाने की होती है, लेकिन आपको पता लगना चाहिए कि आपके यहाँ पर GDP अभी कितना चल रहा है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मेजरमेंट करना पड़ेगा दोस्तों, आपको गणना करनी पड़ेगी। तो आर्थिक संसाधनों का दोहन बेहतर ढंग से हो, ये चीज़ पता लगानी पड़ेगी आपको GDP के माध्यम से। और लोगों का आर्थिक कल्याण का स्तर कहाँ चल रहा है इसका पता भी लगता है जीएनपी, GDP आदि संकल्पनाओं से या राष्ट्रीय आय या उत्पाद की संकल्पनाओं से। ये तो प्रस्तावना हुआ दोस्तों। आप अगला हेडिंग लगाएंगे, राष्ट्रीय आय की कुछ मुख्य अवधारणाएं। राष्ट्रीय आय की कुछ मुख्य अवधारणाएं। तो कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो राष्ट्रीय आय के हैं वो कौन कौन से हैं, उसमें सबसे पहला हम लेंगे GDP दोस्तों। तो उसमें फर्स्ट लगाइए GDP. GDP और इसका फुल फॉर्म कर लीजिए gross domestic product. Gross domestic product, सकल घरेलू उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। पहला कॉन्सेप्ट हम लोग उठा रहे हैं, तो इसकी परिभाषा आप लिखिए, मैं बोल रहा हूं और आप लिखेंगे, पैराग्राफ चेंज करके आप लोग लिखेंगे। किसी भी देश की, किसी भी देश की घरेलू सीमा के भीतर, किसी भी देश की घरेलू सीमा के भीतर एक वर्ष में उत्पादित होने वाली, एक वर्ष में उत्पादित होने वाली सभी सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं, सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के बाजार मूल्यों के, बाजार मूल्यों के समग्र योग को, समग्र योग को GDP कहते हैं। समग्र योग को GDP कहते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, एक देश की घरेलू सीमा में एक वर्ष में उत्पादित होने वाली सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के बाजार मूल्यों के समग्र योग को GDP कहते हैं। पूर्ण विराम लगा लें, पैराग्राफ चेंज करें। GDP की, GDP की उपर्युक्त परिभाषा, GDP की उपर्युक्त परिभाषा को ध्यान में रखते हुए इससे जुड़ी आवश्यक बातों को, इससे जुड़ी आवश्यक बातों को निम्न प्रकार अभिव्यक्त किया जा सकता है, निम्न प्रकार अभिव्यक्त किया जा सकता है। डैश लगाएं और फर्स्ट पॉइंट लिखिए। जो परिभाषा हमने लिखी दोस्तों, इसी से हम सारे बिंदु निकालेंगे, समझना चाहेंगे, राइट। और किन किन बातों पे हमें फोकस करना है, ये चीज़ हमें देखनी है। जो भी परिभाषा मैंने लिखाई दोस्तों, अगर उसको आधार बनाए तो पहला बिंदु क्या होगा, डैश लगाने के बाद फर्स्ट पॉइंट लिखिए। GDP की गणना में, GDP की गणना में केवल उसी उत्पादन को शामिल किया जाएगा, केवल उसी उसी उत्पादन को शामिल किया जाएगा जो जो देश की घरेलू सीमा के भीतर, जो देश की घरेलू सीमा के भीतर हुआ हो, देश की घरेलू सीमा के भीतर हुआ हो। फिर कॉमा लगा दें, कॉमा लगाने के बाद लिखें, ऐसे कॉमा लगाकर फिर लिखें, भले ही उस उत्पादन में विदेशी साधनों की भूमिका क्यों न रही हो, साधनों की भूमिका क्यों न रही हो। मतलब फोर्स देने के लिए आप लैंग्वेज के साथ चलें। लैंग्वेज क्या बोल रही है? लैंग्वेज कह रहा है कि केवल उसी उत्पादन को शामिल किया जाएगा जो देश की घरेलू सीमा के भीतर हुआ हो। और GDP की परिभाषा में हम बोल ही रहे हैं कि एक देश की घरेलू सीमा के भीतर एक वर्ष में उत्पादित। तो एक वर्ष वगैरह तो हम बाद में देख लेंगे, लेकिन शुरुआत में हम क्या बोल रहे हैं, एक देश की घरेलू सीमा के भीतर। तो लैंग्वेज क्या है, घरेलू सीमा। मैं कहूं कि मेरे घर के अंदर जो उत्पादन है, वो मेरा उत्पादन है, जैसे मैं ये बोलता हूँ। तो यहाँ बाहर का आदमी आकर भी मेरे घर में कोई काम करता है, मेरे इंस्टीट्यूट में कोई काम करता है, तो वो मेरा उत्पादन होगा। मेरे उत्पादन में उनका योगदान हो सकता है, लेकिन उत्पादन की जब गणना करेंगे तो वो मेरे ही उत्पादन में काउंट होगा। जैसे मैं दृष्टि में पढ़ाने के लिए जाता हूँ, जो एक जाना माना इंस्टीट्यूट है हिंदी मीडियम में, तो मैं जाता हूँ तो मैं जो भी वहाँ पर बच्चे एडमिशन लेते हैं और मैं उनके एरिया में जाके काम करता हूँ, तो मेरी जो प्रोडक्शन है वो, मेरा जो कंट्रीब्यूशन है वो उनके प्रोडक्शन को बढ़ावा दे रहा है, वो उनका प्रोडक्शन माना जाएगा, न कि मेरा माना जाएगा, राइट। तो इस चीज़ को इस तरह से समझें आप कि अगर हम इस तरह से एक बाउंड्री बना लें और ये इंडिया है, अब भारत में कई लोग काम कर रहे हैं, मतलब यहाँ ज़्यादातर विदेशी कंपनियां काम कर रही है इंडिया में। अगर हम विदेशी साधनों की बात करें तो दो साधन ऐसे होते हैं, आप ध्यान से सुनिए मुझे, दो साधन ऐसे होते हैं जो बॉर्डर क्रॉस कर सकते हैं। इसमें एक तो श्रम होता है और एक पूंजी होता है, ये आ जा सकते हैं। तो हमारे यहाँ पर विदेशी साधनों में इसकी भूमिका उतनी नहीं है, इसकी भूमिका है ये विदेशी पूंजी, चाहे वो वॉलमार्ट ने भारत में लगाई हो या किसी और कंपनी ने भारत में लगाई हो, लेकिन विदेशी साधन के रूप में विदेशी पूंजी ज़्यादा काम कर रही है इंडिया में, राइट। तो वो भारत का GDP बढ़ेगा। हमें ये नहीं देखना है कि ये विदेशी पूंजी है कि भारत की है, हमें ये देखना है कि हमारी सीमा के भीतर है। Is it clear? I think it must be clear to you all. Paragraph change करिए और फिर लिखिए इसी प्रकार और कोमा लगा के फिर लिखिए, यदि किसी देश के संसाधन किसी देश के संसाधन विदेशों में चले जाएं, विदेशों में चले जाएं और वहां उत्पादन का कार्य करें तो तो उनके योगदान को उनके योगदान को संबंधित राष्ट्र संबंधित राष्ट्र के GDP में नहीं जोड़ा जाएगा, संबंधित राष्ट्र के GDP में नहीं जोड़ा जाएगा। जैसे मान लीजिए भारत के लोग हैं, वो बाहर चले गए, यूएसए में चले गए। जैसे हम देखते हैं कि हमारे कई सॉफ्टवेयर इंजीनियर यूएसए में काम कर रहे हैं। इंडियन डायस्पोरा पूरा एक चैप्टर है दोस्तों आपके जीएस में। तो दोस्तों वो बाहर काम कर रहे हैं, बाहर के जिस कंट्री में भी वो काम कर रहे हैं वहाँ की GDP को वो बढ़ा रहे हैं, उनकी GDP की गणना में उनका योगदान शामिल होगा। हमारे देश की GDP से उनका कोई लेना देना नहीं होगा, क्योंकि वो घरेलू सीमा लांघ चुके हैं, राइट। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि GDP में पहली चीज क्या ध्यान में रखनी है, घरेलू सीमा ध्यान में रखनी है। इसके भीतर जो भी उत्पादन हो रहा है वो हमारे देश की GDP में काउंट होगा, राइट। पहला पॉइंट। दूसरा बिंदु लिखें, सेकंड लिखिए, GDP की गणना में केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन को के उत्पादन को सम्मिलित किया जाता है। पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, यदि सभी प्रकार की वस्तुओं को, आप लिखिए, मैं बोल रहा हूं, यदि सभी प्रकार की वस्तुओं को सम्मिलित किया जाता है, सम्मिलित किया जाता है तो तो दोहरी गणना, दोहरी गणना अंडरलाइन करिए, अंग्रेजी लिखिए डबल काउंटिंग, तो दोहरी गणना की समस्या, तो दोहरी गणना की समस्या उत्पन्न हो जाएगी, दोहरी गणना की समस्या उत्पन्न हो जाएगी।
तथा GDP का आवश्यकता से अधिक मूल्यांकन हो जाएगा, आवश्यकता से अधिक मूल्यांकन हो जाएगा। पूर्ण विराम लगा लें। दोस्तों इस बात को समझें, सारी वस्तुओं को नहीं शामिल करना है, सभी प्रकार की वस्तुएं नहीं शामिल होगी। अब हमें ज्ञान को हम क्या कर रहे हैं, रिफाइनमेंट कर रहे हैं। पहले तो हम कह रहे हैं कि भाई जो भी उत्पादन हो रहा है घरेलू सीमा में उसको शामिल करेंगे, क्योंकि हमारा ध्यान घरेलू सीमा पर था। अब हम उत्पादन को समझ रहे हैं। यहाँ पर क्या हम सभी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन शामिल कर सकते हैं GDP की काउंटिंग करने के लिए? तो नहीं कर सकते। केवल उन्हीं वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन शामिल होगा जो अंतिम प्रकार की है। तो अब हमें समझना पड़ेगा कि इस तरह से वस्तुओं के प्रकार कितने होते हैं। तो दो प्रकार होते हैं दोस्तों, एक मध्यवर्ती टाइप की वस्तुएं होती है, जिसे रॉ मटेरियल्स जितने भी हैं, जो भी कोई चीज़ रॉ मटेरियल के रूप में काम आती है वो मध्यवर्ती हुई, वो मध्यवर्ती हुई। और अंतिम वस्तु क्या होती है कि उपभोग के काम आएगी, और वो किसी भी वस्तु के डेवलपमेंट का लास्ट स्टेज होता है। जैसे मैंने ये कोट पहन रखा है तो ये अंतिम हुआ, इसका फिर डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। कई बार कुछ वस्तुओं के डेवलपमेंट अपने आप भी रुक जाते हैं, तो हमें ये देखना है कि उस वस्तु का लास्ट रूप क्या था, उसी को शामिल करना है, राइट। इसके पीछे वाले रूपों को शामिल नहीं करना है, नहीं तो डबल ट्रिपल काउंटिंग होने लगेगी एक ही चीज की। इस चीज को समझाने के लिए मैं एक न्यूमेरिकल एग्जांपल लेता हूँ जो बहुत ही सरल है। जिससे एक कंट्री के अंदर गेहूं होता है, ये भी एक किलो होता है, आटा एक किलो होता है, ब्रेड एक किलो होती है, ये सब दोस्तों वन के जी है, ये भी वन के जी है, ठीक है। और ये दस रुपये किलो है, ये बारह रुपये किलो है और ये बीस रुपये किलो है। अब कोई आपको कहे कि रुपयों के अंदर मूल्यों में पूरे देश का GDP निकालिए, तो आपने क्या किया कि उनको प्लस कर दिया आपस में। भी तीन चीजें पैदा हुई और कितनी पैदा हुई, रेट कितना था, उनकी मार्केट वैल्यू निकाली आपने। तो दस रुपये का उत्पादन गेहूं का दिखा, बारह रुपये का उत्पादन आपको ब्रेड आटे का दिखा, बीस रुपये का उत्पादन आपको ब्रेड का दिखा। तो आपने इनकी टोटल करके फोर्टी टू रुपीज बोल दिया।
लेकिन ये गलत है, क्योंकि आप दोस्तों गेहूं को तीन बार काउंट कर रहे हो इसमें, गेहूं के रूप में, और जब गेहूं आटा बन गया तो ये दस की वैल्यू इसके अंदर चली गई और उसमें दो रुपये जोड़कर आटे वाले ने बारह रुपये किलो आटे का रेट रखा, तो ये बारह रुपये किलो हवा में नहीं झूल रहा है, ये गेहूं की वैल्यू के कारण ऐसा आया हुआ है। तो ये बारह बारह में दस गए हुए। और दोस्तों जो ब्रेड है बीस रुपए किलो की, तो इस ब्रेड के अंदर बारह रुपए गए हुए हैं। तो ये जो चीजें हैं, ये जो दो चीजें हैं दोस्तों, ये दो चीजें हैं, ये मध्यवर्ती प्रकार की चीजें हैं, इंटरमीडियरी है, रॉ मटेरियल्स के रूप में काम में आ रही है। तो ये हुई अंतिम, क्योंकि इस पूरी पिक्चर में आपको लास्ट में कौन दिख रहा है? ब्रेड। तो ब्रेड में पीछे की वैल्यूज आए हुए हैं। तो अगर आप ये देखें कि केवल अंतिम वस्तुओं को शामिल करते हैं आप, तो आप GDP की वैल्यू क्या बताएंगे? GDP की वैल्यू बीस बताएंगे, न कि बयालीस, और वो सही होगा। राइट। इस तरह से आपको समझना चाहिए कि केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं को। अब आपके मन में आ रहा है कि ये तो वस्तु है, सेवाओं को कैसे समझें, और आप वैसे भी वीडियो क्लास कर रहे हो, ऑनलाइन क्लास कर रहे हो, और आपके मन में सवाल आ रहे हैं, ये रिकॉर्डेड क्लास है, जैसे आज हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, आज ये अपलोड करेंगे, आपको मिल जाएगी, आप लोगों को लाइव क्लास नहीं है। कैसे हम सवाल करें, कैसे पता लगेगा, तो आप उसकी चिंता नहीं करो, राइट। बहुत ही प्रमाणित, मतलब प्रामाणिक टाइप की क्लासेस हैं और कोई परेशानी आपको नहीं होगी। जो सवाल आपके मन में आ रहे होंगे, हो सकता है उनके उत्तर में खुद ही आपको दे दूं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि पढ़ना वो चीज़ जो प्रासंगिक है, तो टीचर क्या चीज़ें दे रहा है क्लास में, उन पे आपका फोकस होना चाहिए, राइट। तो दोस्तों क्या कि सर्विसेज का हमें कैसे पता लगे, तो सर्विसेज में भी ऐसा होता है कि मध्यवर्ती भी होती है सेवाएं और फाइनल सर्विसेज भी होती है। एक दो एग्जाम्पल से समझना हमें, और समझ अगर हमें आ जाता है, बात पकड़ में आ जाती है, तो फिर हमें आगे बढ़ जाना है। ये चीज़ मैं बार बार आपको समझाऊंगा कि अगर आपको कोई चीज़ मन ने कह दिया कि हाँ ये ठीक है, तो फिर दसों तरह के एग्जाम्पल, मन को विचलित करना, मल्टीपल चीज़ें के बारे में सोचना, ये फिर आपको भ्रमित करेगा और बहुत दिक्कत में आप फंस जाओगे। तो दोस्तों एक दो एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। जैसे मैं दृष्टि में पढ़ाने जाता हूँ, वहाँ भी मेरी क्लास होती है, वीडियो रिकॉर्ड होते हैं, वहाँ मेरी जो सर्विस है वो मध्यवर्ती है, क्योंकि उपभोक्ता के रूप में स्टूडेंट वहाँ मेरे से सीधे नहीं जुड़ रहे हैं, मैं वहाँ पर जाता हूँ, फिर वो वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, एडिट करते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं और फिर बच्चों को देते हैं। तब वो फाइनल रूप में आके बच्चों के पास जाती है और देने वाला दृष्टि है और उसकी साइड से प्रोडक्शन हो रहा है ये, और फिर बच्चा ले रहा है तो फिर उसकी प्रोसेसिंग नहीं हो रही है, डायरेक्ट कंज्यूमर को मिल रही है। तो ये मध्यवर्ती हुई। अब आप जब देश का GDP निकालोगे तो दृष्टि जो प्रोडक्शन कर रहा है वो भी आप जोड़ोगे और मैं दृष्टि के यहाँ जाके प्रोडक्शन कर रहा हूँ वो भी आप जोड़ोगे, तो डबल काउंटिंग हो जाएगी, क्योंकि दृष्टि के प्रोडक्शन में मेरी कॉस्ट तो पहले से ही शामिल है, फिर वो मुझे पे कर रहा है क्योंकि मैं वहाँ उत्पादन कर रहा हूँ, तो जो वो पे कर रहे हैं वो मेरा योगदान है एक तरह से उनके उत्पादन में, तो उसको भी आप जोड़ लेते हो अगर, तो ये डबल काउंटिंग होगी। और समझिए आप, जिससे कोई डॉक्टर है और वो फोर्टिस हॉस्पिटल में जाकर बैठता है और उसका खुद का क्लिनिक भी है, तो फोर्टिस हॉस्पिटल में जाता है तो जो लोग दिखाने आते हैं उसको, वो फोर्टिस मैनेजमेंट उनकी रसीद काटता है, उनके पैसे को जमा करता है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है और उनसे कस्टमर जुड़ता है, और जो भी डॉक्टर के साथ उनका अरेंजमेंट है उसके हिसाब से वो डॉक्टर को पे करते हैं। तो आपको दोस्तों जब कैलकुलेट करना होगा GDP, तो आप फोर्टिस की जो सेल है लोगों को वो शामिल करोगे, फोर्टिस फिर डॉक्टर को पे करता है, वो शामिल नहीं होगा। हाँ, अगर वो डॉक्टर घर पर क्लिनिक चला रहा है, जैसा कि हम मान रहे हैं कि उसका घर पर भी क्लिनिक है, वहाँ जो लोग उसको फीस पे करते हैं वो काउंट हो जाएगी देश की GDP में, क्योंकि उसकी सर्विस फाइनल टाइप की है, बीच में कोई नहीं आ रहा फोर्टिस फोर्टिस। तो दोस्तों ये ऐसे आप इस चीज़ को समझ सकते हो। तो सेवाएं भी ऐसे देखी जा सकती है। तो देश की GDP में दोस्तों एक तो आपको ये समझना है कि जो बाउंड्री के अंदर है वो शामिल होगा, कौन कर रहा है ये हमें नहीं देखना, और कौन भारत का ये भी हमें नहीं देखना है। भारत का आदमी बाहर चला गया तो फिर हमें कोई मतलब नहीं है, GDP कैलकुलेट करेंगे तब। दूसरी बात जो दोस्तों हमने समझी वो क्या है कि अंतिम प्रकार की वस्तुएं और सेवाएं ही हमें ध्यान में रखनी है, सभी नहीं ले लेनी है कि आटा भी ले लिया, गेहूं भी ले लिया, ब्रेड भी ले लिया, टायर भी ले लिया, गाड़ी भी ले ली और उसके पार्ट्स भी ले लिए, स्मार्टफोन भी ले लिया, उसके अंदर के पार्ट्स की भी वैल्यू अलग लगा ली। अरे तो स्मार्टफोन की जो रेट है उसमें वो पार्ट्स की वैल्यू तो गई हुई है। इस तरह से आपको ये चीज़ समझनी चाहिए। और फिर भी दोस्तों इस बात का भ्रम हो कि किस वस्तु को अंतिम कहें किसको नहीं कहें, कई बार ऐसा भी हो जाता है कि हमें समझ ही नहीं आ पाता। जिससे हम आटे को क्या समझते हैं कि वो मध्यवर्ती है, अगर कोई भी बोलेगा आटा क्या है कि मध्यवर्ती लगता है, क्यों? क्योंकि उससे हम रोटी बनाते हैं, उससे हम ब्रेड बनाते हैं।
लेकिन दोस्तों कोई मेरे जैसे लोग मार्केट से आईटीसी आशीर्वाद, आईटीसी का जो एक ब्रांड है आशीर्वाद आटा, वो खरीद के घर ला रहे हैं, तो वो आटा भी अंतिम हो गया क्योंकि उसको मॉडिफाई करके प्रोडक्शन जैसा करके मार्केट में नहीं बेच रहे हैं, हम एज ए कंज्यूमर उसे लेके आ रहे हैं, तो वो अंतिम हो गया। और अगर वही टिफिन सेंटर वाला ले जाए उसे, तो उससे वो चपाती बनाएगा, मतलब एक प्रोडक्शन कर रहा है और फिर उसको सेल कर रहा है, राइट। ये दूसरा एग्जाम्पल हुआ। तीसरा, जो टायर होते हैं जो गाड़ियों में लगते हैं, जाहिर सी बात है मध्यवर्ती हैं इन जनरल, लेकिन मान लीजिए मेरी गाड़ी का टायर खराब हो गया एज ए कंज्यूमर, मैं कोई गाड़ी नहीं बनाता हूँ, मैन्युफैक्चरर नहीं हूँ, मैं टायर ले आया, तो वो अंतिम वस्तु हुआ क्योंकि वो फिट होके फिर किसी प्रोडक्शन को नहीं जनरेट उसने किया। तो ऐसी स्थिति में कई प्रकार के भ्रम पैदा हो जाते हैं, वस्तुओं को पहचानने में दोस्तों गलती हो जाती है। तो फिर इसका एक रास्ता सुझाया गया कि हम मूल्य संवर्धन निकालें अलग-अलग उत्पादन की अवस्थाओं पर और उनको आपस में जोड़ लें, तो हमें ये देखना नहीं पड़ेगा कि कौन सी वस्तु अंतिम है, कौन सी वस्तु मध्यवर्ती है। हमें हर स्टेज पे मूल्य संवर्धन निकालना और उसको ऐड कर देना है। और आज की तारीख में भारत में जो वर्ड आप सुनते हो जीवी है, ये इसी चीज से निकला, ग्रॉस वैल्यू एडिशन, सकल मूल्य संवर्धन। आज भारत में GDP इसी पैटर्न पे निकलता है जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। तो आप उसकी चिंता नहीं करें कि अरे मूल्य संवर्धन ये शब्द तो हमने आज ही सुना या सुना हुआ है, लेकिन हम इसको समझ नहीं पाए और इससे पीछा छुड़ा रहे थे और ये पता लगा सर की क्लास में हमारे सामने आ गया, अभी हम क्या करेंगे। तो उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बताऊंगा मूल्य संवर्धन भी, लेकिन पहले आप थोड़ा लिख लो। तो पैराग्राफ चेंज करके फिर लिखो आप, यदि अंतिम वस्तुओं और सेवाओं, यदि अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के बजाय सभी वस्तुओं और सेवाओं को सम्मिलित करना हो, को सम्मिलित करना हो तो तो इसका तो इसका एक विकल्प तो इसका एक विकल्प यह है कि यह है कि वस्तुओं और सेवाओं वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन की वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन की अलग अलग अवस्थाओं अलग अलग अवस्थाओं पर किए जाने वाले मूल्य संवर्धन किए जाने वाले मूल्य संवर्धन को आपस में जोड़ लिया जाए, आपस में जोड़ लिया जाए। पूर्ण विराम लगा लें। एक साथ लिख लेते हैं, फिर मैं आपको समझाऊंगा। पैराग्राफ चेंज करके लिखिए। यह ध्यान देने योग्य है कि भारत के द्वारा भारत के द्वारा 2015 में भारत के द्वारा 2015 में भारत के द्वारा 2015 में ऐसे लिखिए एस एन ए, इसका फुल फॉर्म बाद में बता दूंगा। एस एन ए 2008 के अंतर्गत GDP निकालने के लिए GDP निकालने के लिए इसी विधि को लागू किया गया था, इसी विधि को लागू किया गया था, इसी विधि को लागू किया गया था। पूर्ण विराम लगाइए, फिर लिखिए इसमें इसमें GDP निकालने के लिए GDP निकालने के लिए GVA gross value addition gross value addition की की गणना की जाती है। ग्रॉस वैल्यू एडिशन की गणना की जाती है। पूर्ण विराम लगा दीजिए। अब मैं समझाऊंगा, पहले इसका फुल फॉर्म आप कर लो साइड में। एसएनए का फुल फॉर्म होता है system of system of national accounts, system of national accounts, ठीक है। तो ये यूएन का सिस्टम है, यूएनओ का सिस्टम है, और भारत ने इस सिस्टम को 2015 में लागू किया और उसमें यूएनओ का जो ये नया सिस्टम है, सिस्टम ऑफ नेशनल अकाउंट्स, इसमें GDP पर जाते हैं तो ग्रॉस वैल्यू एडिशन को आधार बनाते हैं उस पर जाने के लिए, राइट। तो और अभी ये हमारे देश में 2015 से चल रहा है। तो दोस्तों तरकीब से किसी चीज को लाना पड़ता है। तो पहले हम अंतिम वस्तु और सेवा, जो इसकी परिभाषा आमतौर पे आपको बुक्स में दिखेगी, फिर मैं विकल्प पर लेके आया कि अगर हमें ये नहीं देखना है कि कौन सी वस्तु अंतिम है, कौन सी सेवा अंतिम है, हमें सबको शामिल करना है, तो फिर हमारे पास विकल्प क्या है। तो हम ये देखें कि उत्पादन की हर एक अवस्था पर जो भी लोग जुड़े हुए हैं, जो भी उत्पादक लोग हैं, व्यापारी लोग हैं, वो कितना कितना मूल्य जोड़ते चले जा रहे हैं, उसकी टोटल अगर हम पता लगा लें तो भी हम वहीं पहुंच जाएंगे जो हम अंतिम वस्तुओं को शामिल करने से पहुंचते। क्योंकि अलग अलग जगह का जो वैल्यू एडिशन जोड़ के gross value addition, total value addition पता लगाया जाता है, इसको इसलिए जीवीए कहते हैं। और हमारे देश में इसको केंद्र में रखकर GDP निकलता है। अब मैं आपको एक न्यूमेरिकल से समझाऊंगा कि हम कैसे वैल्यू एडिशन से मूल्य संवर्धन को आपस में जोड़ देने से उसी मूल्य को प्राप्त कर सकते हैं जो हम प्राप्त करते अगर केवल हम अंतिम वस्तु को ध्यान में रखते। तो मैं उसी न्यूमेरिकल को फिर से लूंगा जो गेहूं, आटा और ब्रेड से जुड़ा हुआ है, और अगर आपको उसमें वो बात संगतिपूर्ण लगती है, कॉन्सिस्टेंट लगती है कि हाँ ये बात बिल्कुल सही है और हम उसी परिणाम को प्राप्त कर पा रहे हैं, तो फिर आप ज़्यादा पचड़े में नहीं पड़ें। मैं बार बार यही सिंप्लिसिटी आपको सिखाता रहूँगा। मेरा जो कर्तव्य है वो मैं कर, पूरा करता रहूँगा। आपको मुझे दलदल से बाहर निकालना है, आपको दलदल में फंसाना नहीं है दोस्तों। तो देखते हैं कि वो किस तरह से हम लोग कर सकते हैं, उसको फिर से लिख लेते हैं। जैसे ये गेहूं है तो एक किलो वगैरह मैं नहीं लिख रहा हूँ, ये दस रुपये लिख रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। आटा जो है वो बारह रुपये किलो का है और ब्रेड जो है वो बीस रुपये किलो की है।
अब हम मूल्य संवर्धन निकालेंगे। और मूल्य संवर्धन क्या होता है दोस्तों? आप पीछे से कितने का माल खरीद रहे हो, आपको क्या कॉस्टिंग आ रही है और उसमें कितना जोड़ के आप कीमत रखकर आगे वाले को बेच रहे हो, कितना मूल्य ऐड कर रहे हो। देखा जाए तो हर उद्योगपति, हर उत्पादक, हर व्यापारी इसी चीज के लिए ही काम कर रहा है। अगर उसको मूल्य संवर्धन वो नहीं कर पाएगा तो अपना बिजनेस नहीं कर सकता, अपनी चीजों को लॉन्ग टर्म में नहीं चला सकता। तो दोस्तों वैल्यू एडिशन बहुत ही नेचुरल, प्राकृतिक, स्वाभाविक प्रक्रिया है। लेकिन चूंकि हम शब्द पहली बार सुनते हैं या कभी-कभार सुनते हैं तो जटिलता पैदा हो जाती है। तो वो जटिलता जैसा कुछ भी इसमें नहीं है। हम क्या करेंगे, अब मूल्य संवर्धन निकालेंगे इन लोगों का, अलग-अलग जगह पर क्या वैल्यू एडिशन ये लोग करता है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे वैल्यू एडिशन और हिंदी में मूल्य संवर्धन हो गया। अब वहां से स्टार्ट करते हैं, उसका वैल्यू एडिशन निकालते हैं सबसे पहले। तो ब्रेड वाला बीस रुपए किलो का ब्रेड बेच रहा है और आटे वाला बारह रुपए का बेच रहा है। थोड़ा सा आप ये मान्यता लें कि यहाँ किसान है तो इसके इधर आटे की चक्की वाला आदमी है, वो किसान इसको बेच रहा है, ये आटे की चक्की वाला है, आटे की चक्की वाला अपना आटा इसको बेच रहा है और ये ब्रेड फिर कंज्यूमर को दे रहा होगा। तो ये बीस की बेच रहा है और ये आदमी आटा बारह का बेच रहा है, तो ले कौन रहा है? बेकरी वाला। तो उसने बारह का इसने बेचा तो उसने खरीदा होगा और बीस का बेच रहा है, तो ये आठ रुपए का मूल्य संवर्धन कर रहा है एक तरह से। बेकरी वाला जो आदमी है वो आठ रुपए की वैल्यू एडिशन कर रहा है, मतलब बीस में से बारह माइनस करोगे तो आठ आएंगे यहाँ पर। अब इसका निकाल लेते हैं दोस्तों। ये किसान दस रुपए का बेच रहा है इसको और ये आटा बारह का बेच रहा है, तो ये दो रुपए का मूल्य संवर्धन कर रहा है। टोटल मूल्य नहीं लिखना है, मूल्य संवर्धन लिखना है, कितना उसने जोड़ा वो इसमें आएगा दोस्तों, राइट। इस इनका भी हिसाब क्लियर हो गया। अब आया इसका नंबर, तो इसका नंबर आया तो यहाँ हम जो कुछ भी लिखेंगे वो हम नहीं लिख पा रहे हैं क्योंकि इसके पीछे कोई है नहीं, मतलब इसकी कॉस्ट कैसे निकालें, ये समस्या खड़ी हो रही है। तो दोस्तों इसका एक बड़ा सिंपल तरीका है कि जैसे पीछे से आ रहे हैं, मतलब आप ऐसे समझे कि ये गेहूं भी किसी रूप में इधर था और वो ऐसे होते होते यहाँ गेहूं का रूप ले लिया, तो इधर कोई कॉस्ट आते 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 गेहूं होकर वैल्यू एडिशन जुड़ते जुड़ते कुल वैल्यू यहाँ तक कितनी हो गई, दस रुपए। तो अगर हमें पीछे का पता नहीं है तो हम ये कह सकते हैं कि इस स्टेज तक कुल वैल्यू एडिशन कितनी रही है, दस। जैसे हमें यहाँ का नहीं पता हो कि यहाँ वैल्यू एडिशन कितना, लेकिन यहाँ क्या दिख रहा है बारह, तो हम ये कह सकते हैं कि ये प्रोडक्ट धीरे धीरे इधर आते हुए जब यहाँ आया आटे के रूप में और यहाँ बारह लिखा हुआ है, तो जुड़ते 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 ही तो बारह आया होगा। तो यहाँ जो दिख रहा है वो यहाँ तक का कुल मूल्य संवर्धन है। तो हम कह सकते हैं यहाँ क्या दिख रहा है दस, तो ये दस रुपये मैं ऐसे लिख सकता हूँ यहाँ तक का, यहाँ तक का कुल मूल्य संवर्धन, यहाँ तक का कुल मूल्य संवर्धन यानी दस दिख रहा है। अब यहाँ तक का हमें टोटल मिल ही गया तो इधर जाने की जरूरत बची नहीं, और फिर उसमें प्लस कर देंगे इसके स्तर पे कितना हुआ और उसके स्तर पर कितना हुआ, तो हमारी टोटल वैल्यू एडिशन कितनी आ जाएगी, बीस रुपए की, राइट। तो ये है ग्रॉस वैल्यू एडिशन। और जो अंतिम वस्तु है वो भी बीस की है, और आप सारी वस्तुओं को शामिल करके भी फाइनली किस रिजल्ट पे पहुंच रहे हो, ट्वेंटी के रिजल्ट पे पहुंच रहे हो। तो दोस्तों इस तरह से क्या है कि आप वैल्यू एडिशन मेथड से भी GDP के लेवल को ज्ञात कर सकते हैं। तो ये इस तरह से दोस्तों क्या है, GDP की गणना की जा सकती है। तो पहला पॉइंट था हमारा कि GDP में केवल उन्हीं वस्तुओं और सेवाओं को शामिल किया जाएगा जो देश की घरेलू सीमा के भीतर हुई हो, पहली चीज थी। और दूसरा, हमें अंतिम वस्तु और सेवाओं को ही शामिल करना है, और अगर हम सबको शामिल करना चाहते हैं तो मूल्य संवर्धन विधि का हम लोग प्रयोग करेंगे, और भारत में इस समय इसी विधि का प्रयोग हो रहा है। ये था पॉइंट नंबर सेकंड। और पॉइंट नंबर थ्री लिखिए, पॉइंट इस सेकंड कंप्लीट हो गया। अब दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट लिखिए, और तीसरे पॉइंट में आप लिखिए GDP को एक समयावधि से जोड़ा जाता है।
GDP को एक समयावधि से जोड़ा जाता है जो कि जो कि सामान्यतया एक वर्ष होती है। GDP को एक समयावधि से जोड़ा जाता है जो कि एक सामान्य जो कि सामान्यतया एक वर्ष होती है। आप दस वर्ष का भी निकाल सकते हैं, लेकिन ट्रेंड बन चुका है कि हम GDP वन ईयर का देखते हैं और टाइम मतलब ये फ्लो कॉन्सेप्ट है। एक होता है स्टॉक का कॉन्सेप्ट, एक होता है फ्लो का कॉन्सेप्ट। तो GDP is a flow concept. ये समय को आप ढीला छोड़ोगे तभी प्रोडक्शन होगा दोस्तों। जैसे कांट ने कहा कि इस दुनिया में समय और स्पेस की सत्ताएं हैं। तो दोस्तों जैसे स्पेस ना हो तो हम एक्सटेंशन कैसे करेंगे अपना? जैसे बच्चा लंबा होता है तो कैसे होगा जब उसको स्पेस नहीं मिलेगा? गर्भ में बच्चा रहता है तो वो जैसे जैसे बड़ा होता है उसको स्पेस मिलता है, बच्चादानी भी बड़ी होती जाती है। तो स्पेस नहीं मिलेगा तो हम ग्रो कैसे करेंगे, राइट? तो ये स्पेस ने हमें छूट दे रखी है। मैं हाथ भी यूं हिला रहा हूं तो ये स्पेस है। जो आप आप लिखते लिखते अगर आपकी मतलब कॉपी खत्म हो गई, स्पेस खत्म हो गया, प्रश्न प्रिंट किया हुआ है, अब जगह ही नहीं बची, तो आपकी तैयारी का क्या अर्थ है? तो स्पेस इंपॉर्टेंट हुआ है, आपकी तैयारी इंपॉर्टेंट हुई। और ऐसे समय समय अगर आप नहीं दोगे, जैसे आप कहोगे कि सर हम तो इतना लंबा नहीं पढ़ेंगे, हमें जल्दी से इसको कर दो, तो दोस्तों नहीं हो पाएगा। और इसलिए मैं कहता हूं कि आप मुझे समय दो, मैं आपको सफलता दूंगा। मेरी क्लास में यही है दोस्तों कि आपको समय देना पड़ेगा, धैर्य रखना पड़ेगा। धीरे धीरे मैं चलता हूँ, लेकिन दोस्तों मैं समय पर अपनी क्लास को पूरा कर देता हूँ। और जो तथाकथित रूप से दौड़ने और भागने वाले हैं उनके सिलेबस का पता भी नहीं लगता, वो दसियों महीने चलता रहता है। लेकिन मैं धीरे चलता हूँ और एक टाइम फ्रेम को कभी क्रॉस नहीं करता, एक टाइम फ्रेम में ही सिलेबस को मैं कंप्लीट करवाता हूँ मित्रों। तो दोस्तों क्या है कि समय तो आपको देना पड़ेगा, तो समय होगा तो उत्पादन होगा, समय नहीं दोगे तो उत्पादन कैसे होगा? तो एक समय अवधि से इसको जोड़ा जाता है और वो सामान्यतया एक वर्ष होती है, ये आप ध्यान में रखिए। और चौथा और आखिरी आप लिखिए, GDP को बाजार मूल्यों पर अभिव्यक्त किया जाता है।
बाजार मूल्यों पर अभिव्यक्त किया जाता है। अब आप GDP को मार्केट रेट पे भी, मतलब क्या कहते हैं, यूनिट्स में भी दिखा सकते हो। जैसे आप ये कह सकते हो कि जो हमने पिछले एग्जाम्पल लिए दोस्तों, जिसमें आपने कहा कि गेहूं, आटा, ब्रेड वगैरह ये पैदा हुए एक देश में, तो जैसे इसमें आप देखें कि गेहूं एक किलो, आटा एक किलो, ब्रेड एक किलो। आप चाहो तो ब्रेड के बीस रुपए लिखने की जगह एक किलो भी लिख सकते हो। इस देश का GDP कितना है कि एक किलो। तो इसमें रूपांतरण तो पता ही नहीं लग रहे हमें। मतलब गेहूं हो हुआ मान लीजिए और आटा ब्रेड नहीं हुआ तो भी आप एक किलो ही लिखोगे। मान लीजिए आटा है और ब्रेड नहीं हुई तो भी आप कहोगे एक किलो, और ब्रेड हुई तो भी आप कह रहे हो एक किलो। तो दोस्तों इस एक किलो की लैंग्वेज में क्वालिटेटिव जो डिफरेंसेस हैं वो नहीं इसमें आ रहे हैं। आप कहते हो इतने मिलियन टन मिल्क हुआ, लेकिन मिल्क की वेराइटी में तो अंतर है। तो ये भूगोल नहीं है, ये Economics है। आप एक एप्पल का स्मार्टफोन है, एक सैमसंग का स्मार्टफोन है, और दोनों की रेट में मान लीजिए ज़मीन आसमान का अंतर है। अब आप कहते हो कि हमारे देश में दो स्मार्टफोन हुए, इसका क्या मतलब है? तो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स तो छिप जाएंगे ना। एक बंगाली डॉक्टर भी होता है जो कहता है नहीं नहीं हम तो दवा का पैसा लेते हैं, हमें फीस देने की जरूरत नहीं है। अब वो क्या दवा दे रहा है, उसकी पर्ची भी हटी हुई है और जो उसके स्ट्रिप्स हैं वो हटे हुए हैं, ऐसे ही अपना बना के वो आपको दवा दे रहा है और हम राम भरोसे उस दवा को कंज्यूम कर रहे हैं। एक डॉक्टर ऐसा जो कह रहा है कि प्रेस्क्रिप्शन तो मैं लिखूंगा वो मेडिकल स्टोर से आप दवा लो, बाकी आपको 500 फीस देनी पड़ेगी। कई डॉक्टर है जिनकी हज़ारों में फीस है। ये कैसे आपको समझ में आएगा कि क्वालिटेटिव डिफरेंस कैसे पकड़ में आएंगे? एक रामेश्वर की क्लास है, एक कोई और भी इकोनॉमी की क्लास है, आप पाँच सौ रुपये में भी इकोनॉमी पढ़ सकते हो, दो हज़ार रुपये में भी इकोनॉमी पढ़ सकते हो, फ्री भी पढ़ सकते हो। तो हम लोगों की अट्ठारह हज़ार फीस है। तो क्या सभी टीचर्स के घंटों को एक माना जा सकता है? तो दोस्तों है क्या कि अगर आप कीमत में GDP को अभिव्यक्त करोगे तो वो श्रेष्ठ तरीका होगा। और प्लस दोस्तों क्या है कि सर्विसेज की तो कोई मात्रा होती नहीं है, क्विंटल, लीटर, मीटर सर्विसेज में तो होते नहीं है, उनको दिखाओगे कैसे आप?
लेकिन अगर आप मुद्रा में GDP निकाल रहे हो तो आप दिखा सकते हो सर्विसेज का जो मूल्यांकन है वो किस आधार पे होता है कि जो हम सर्विस के लिए पे करते हैं तो हम पे क्या करेंगे जो मार्केट रेट होगी। रामेश्वर ने आपको कितने की सर्विस दी, कितने मीटर सर्विस दी, ऐसा थोड़ी होगा। रामेश्वर ने आपको अठारह हजार रुपए की सर्विस दी, ये तो मार्केट प्राइस से आप मूल्यांकन बेहतर ढंग से कर सकते हो दोस्तों GDP का। तो कुल मिलाकर हम बहुत साधारण तरीके से लास्ट में अगर GDP को देखें तो GDP is nothing but what, ये मैंने जैसे एक देश है भारत राष्ट्र है जैसे, इसकी ये घरेलू सीमा होगी, इस घरेलू सीमा के भीतर अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन का बाजार मूल्य, ये GDP है। इसमें कौन से हमें चार वेद पढ़ने हैं जो एक होवा क्रिएट किया जाता है, लेकिन पढ़ना आपको तरीके से पड़ेगा। ये जो जनरलाइज्ड वे होता है तरीके का, जो हम मतलब कई सारी जगह देखते हैं कि अंदाज से GDP को पढ़ाया जाता है और बातचीत करके उसको किसी भी तरीके से पढ़ा देते हैं और बच्चे हाँ बोलते रहते हैं, तो उनकी जो ऑथेंटिसिटी है वो ह्यूजली इम्पैक्ट कर जाती है। तो एकेडमिक जो बैकग्राउंड होता है टीचर्स का, उससे वो अलग निखार आता है आपके ज्ञान में। और Economics एक ऐसा विषय है जो मतलब एकेडमिशियंस अगर उसको डील कर रहे हैं तो वो आपको उस विषय का मर्म दे सकते हैं, तो वो मर्म आपको इन क्लासेस में मिलेगा। तो ये अंतिम वस्तु सेवाओं के उत्पादन का बाजार मूल्य अगर है तो ये हमारे देश का क्या हो गया, एक तरह से GDP हो गया दोस्तों। और अगर आप इसमें चीजों को देखें, राइट, अब मान लीजिए इसके अंदर हमारे देश के अंदर एक एरिया मैंने बनाया जैसे, और इसमें कोई विदेशी साधन काम कर रहा है, कोई विदेशी साधन है, तो भी वो हमारी देश की GDP का पार्ट रहेगा दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं है, ये आप ध्यान में रखिए, राइट। ये और अगर कोई चीज बाहर है, मतलब हमारे कंट्री के लोग अगर बाहर काम कर रहे हैं और मान लीजिए मैं इसको ए बोलता हूं, तो वो बाहर ही रहेगा, इसका पार्ट नहीं बनेगा। और ये अगर बी है और ये इसके इस घेरे के अलावा बाहर का जो क्षेत्र है वो अगर एक्स है दोस्तों, तो ये एक्स प्लस बी आपका GDP होगा दोस्तों, ये ध्यान में रखिए, ये भी रहेगा उसमें शामिल, राइट। तो ये एक है, बाकी एक वर्ष आपको ध्यान में रखना है, आपने क्या पढ़ रखा क्या नहीं पढ़ रखा, पीछे क्या पढ़ के आए हो क्या नहीं पढ़कर आए हो, कौन सी किताब पढ़े नहीं पढ़े, सभी प्रश्नों से परे होकर आप मेरे साथ साथ चलो। और बाकी मैंने आपको अपनी इंट्रो क्लास में मित्रों बता दिया था कि आपको क्या बेसिक बुक वगैरह देखनी है। एक आईसी ढींगरा सर की किताब आती है Indian Economy की, वो देख सकते हो, एनसीईआरटी की देख सकते हो इलेवेंथ क्लास की, और एक जैन और ओहरी की पुस्तक आती है, कोई भी एक ले लो आप इसमें से। और बाकी क्लास में जो काम हो रहा है उस पर आप ध्यान धरो पूरी तरह से। तो दोस्तों मैं इजाज़त लेता हूँ, आज हम लोग इतना ही पढ़ेंगे और अगले video में मैं मुलाकात करता हूँ मित्रों। धीरे धीरे इसको हम तेज़ी प्रदान करेंगे, आप निश्चिंत रहें। और 60 आवर्स की क्लास में, 55 टू 60 आवर्स की क्लास में हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे। अभी मैं आपकी थोड़े थोड़े कॉन्सेप्चुअल डेवलपमेंट कर रहा हूँ, अभी इसमें कीन्स का अर्थशास्त्र वगैरह कई चीज़ें आनी हैं। और अगली क्लास में दोस्तों हम जीएनपी लेंगे, इसके बाद फिर देखेंगे कि GDP और जीएनपी में क्या डिफरेंस है और क्यों ऐसा कहा जाता है कि जीएनपी बेटर कॉन्सेप्ट है GDP की तुलना में, क्या उसमें अलग है। जोसेफ ई स्टिग्लिट्ज़ क्या कहते हैं, उनकी किताब जो है प्राइस ऑफ इनइक्वालिटी, उसमें वो क्या आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं इसके पीछे। अगर आपको अच्छे स्तर की पढ़ाई करनी है तो आपको ये चीज़ों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा दोस्तों। तो धन्यवाद, मिलते हैं अगले video में। Thank you so much.